ये गाय अभी Dharamshala से आई है, इसका तीन दिन पहले एक्सीडेंट हो गया। कुछ अजीब सा वाकया हुआ कि ये किसी गाड़ी और दीवार के बीच में फंस गई और ये पूरी रात वहाँ phasi rahi और अगले दिन से फिर ये उठी नहीं। जो लाए हैं वो कह रहे थे कि शायद हो सकता है कि ये प्रेग्नेंट भी हो। तो अब आप कहेंगे कि हम हिम्मत हार जाते हैं, पर ये अब तीन या चार दिन से बैठी हुई है, हम इसको हम हॉइस्ट पे खड़ा करेंगे। पर फिर ये माता जी वाला केस है कि भाई जब गाय इतने दिन तक बैठी रहती है, मुझे नहीं पता और प्रांतों में खड़ी हो जाती हो तो मैंने अपने अनुभव में खड़ी होते नहीं देखी। जो जो हमारे पास मेडिकल फैसिलिटी अवेलेबल है, जिस तरह का हमारे पास यहाँ पे इंतजाम हैं अवेलेबल, जो सरकारी अस्पतालों में मदद मिलती है, सब कुछ मिला जुला के मैंने आज तक कोई केस नहीं देखा कि गाय बैठी हुई हो और बाद में खड़ी होकर ठीक हो गई हो। हाँ, जो लाए हैं वो कह रहे हैं कि भाई ये वीक है, खाना खा रही है, पर हमने इसको घास दे के देख लिया, हमने इसको पालक दे के देख लिया, भूसा, ये कुछ नहीं खा रही। इसमें होता है शौक में हो और ना खा रही हो। अब इस गाय को हाल ही में किसी ने छोड़ा है, क्योंकि आप देखिए इसके कान के पीछे आपको दिखेंगे कि कितना ताज़ा छेद है। ये जिससे टैग होता है उसने टैग उतार के इसका इसको छोड़ दिया, भाई पता ना लगे किसने छोड़ी। और वैसे भी आप देखेंगे कि इसके खुर बहुत ज़्यादा बड़े हुए हैं। तुम यहाँ आके देखो, इसके खुर बड़े हुए हैं, तो यानी कि ये गाय जो है क्या भाई, दूध के लिए गाय रखी हुई है तो उसको कोई चलाता थोड़ा है, वो चलाता नहीं है, तो इसके खुर घिसते नहीं, तो इससे पता लग रहा है कि ये किसी की अपनी गाय थी और इसने छोड़ ही दिया है। अब ये मुझे बताइए ना कि कैसे लोग कैसे कह देते हैं कि डेयरी की वजह से गाय के साथ क्रूरता नहीं होती। ये नमूना है जीता जागता। अब ये भी गाय हमने इस कंडीशन पे ली है कि अगर इसकी डेथ हो जाती है तो ये Dharamshala वाले इसकी बॉडी लेके जाएंगे। क्यों? क्योंकि जिंदी गाय का तो कोई ध्यान रखता नहीं, गाय के मरने के बाद भी उसकी डेड बॉडी का भी कोई इंतज़ाम नहीं है, कोई प्रॉपर तरीका नहीं है। एक सर्टेन कास्ट वाले गाय को ले जाते हैं, मुझे नहीं पता वो क्या करते हैं, पर वो बॉडी ले जाते हैं। पर उसमें भी एक लिमिट है कि आप भाई महीने में इतनी ज़्यादा गाय आप नहीं भेज सकते। तो अब हम तो अस्पताल हैं, यहाँ तो आती ही गाय वो हैं कि जिनका एक्सीडेंट होता है। कल Dharamshala में एक गाड़ी वाला ऑन the spot चार गाय मार गया, वो मर गई गाय। अब वो अगर बच जाती तो वो यहाँ आती, यहाँ आती, फिर वो यहाँ आके मरती, और फिर मैं क्या करता चार बॉडी का। तो हमारे को लेने से पहले सौ बार ही सोचना पड़ता है कि ये गाय खड़ी होगी भी क्या, ये ठीक होके वापस सड़क पे जाएगी। नहीं होती तो हम तो साफ मना कर देते हैं। क्यों? क्योंकि हमारे पास डेड बॉडी का भी कोई इंतज़ाम नहीं है। ये पंजाब नहीं है, गुजरात नहीं है, हम मतलब हिमाचल के गांव में यहाँ पे लिमिटेड फैसिलिटी अवेलेबल है। मतलब 200 किलोमीटर तक एक अस्पताल है जहाँ पे एक्सरे करा सकते हैं, उसमें भी सुबह जाते हैं तो रात को गाड़ी वापस आती है। एक्सरे कराना हो, री री करके एक्सरे कराओ, री री करके उनसे वो करो कि भाई हमें सर्जरी की प्लीज़ डेट दे दीजिए। पहले सर्जरी की डेट लेने जाना पड़ता है यहाँ से दो घंटे दूर, फिर सर्जरी कराने के लिए जाना पड़ता है।
उसमें भी लिमिटेड ही हमें सक्सेस मिलती है। खैर, इस गाय का जो भी होगा हम अपडेटेड रखेंगे। मुझे पता है हंसाए का नाम होता नहीं, जो रेस्क्यू ठीक होके जाते हैं उनका तो इतना नाम होता नहीं, पर हाँ जो मर जाते हैं तो लोग कहेंगे भाई ये तो देखिए आपके यहाँ गाय ख़त्म हो गई। पर जो है सो है, जो ईमानदारी से बात है मैंने आपको बता दी है।